अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात, ज़ुलेखा's किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया से सुपर अंदर से सॉफ्ट और बाहर से crispy moong dal ke pakode कहिए, भजिए कहिए, आपने जो कहना है कहिए, बट बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी बनते हैं। आप इसे हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर मैं तो इसे लाल जो चटनी, मैं तो लाल चटनी कहती हूँ, जो खट मतलब जैसे टेस्टी और चटपटी और ऐसी रहती है, उसके साथ सर्व करती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी moong dal ke pakode कहिए या भजिए बनाते हैं आज के। चलिए, ये है जो हरी मूंग छिलटे वाली आती है, आप देख सकते हैं। ये जो हम खिचड़ी में डालते हैं ना, ये वही दाल है। तकरीबन मैंने एक कप ली थी, दो तीन पानी से धो के अच्छे से फिर साफ पानी में इसे भिगाने में तकरीबन तीन चार घंटे पहले रख दी थी। तो आप देख सकते हैं अच्छी खासी फूल चुकी है ये हमारी दाल। तो अब यहाँ पर हमें क्या करना है, ये जो पानी है आप देखेंगे, ये आप पानी मैं निकाल रही हूँ ना, तो ये ऊपर के जो छिलटे हैं ना वो निकल रहे, तो जाने दीजिए, ज़रूरत नहीं है, कोई बात नहीं, एकदम ज़बरदस्ती से मत निकालिएगा, लेकिन अगर ऐसे निकल रहे तो निकल जाने दीजिए। तो मैंने ऐसा एक बार और थोड़ा सा पानी डाला है ये जो मूंग दाल के अंदर, और फिर से थोड़ा सा मैं यहाँ पानी निकाल देती हूँ, तो जो ऊपर के छिलटे हैं वो थोड़े और निकल जाएंगे। तो ये दूसरी बार मैंने किया है। अब इसे नितार लीजिए, छन्नी के ऊपर रख दीजिए दस पंद्रह मिनट के लिए, सो that सारा पानी ड्रेन आउट हो जाए ना, नहीं तो क्या होगा, अभी के अभी हम पीस लेंगे तो पानी वाली होगी ना। तो अब इसे थोड़ी देर रहने दीजिए दस मिनट के लिए छन्नी के ऊपर। अभी जो हमें छिलके मिले इन्हें फेंक देना है। अच्छा, इसे अभी साइड पर रख दीजिए। छन्नी के ऊपर जो हमने दाल रखी है दस पंद्रह मिनट के लिए नितरती रहेगी। तब तक एक मिक्सर जार लीजिए छोटा सा, इसमें मैं पंद्रह कली लहसुन की डाल रही हूँ, आप दस भी डाल सकते हैं। तीन हरी मिर्चियाँ डाल रही हूँ, आप कम या ज़्यादा अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। और एक छोटा चाय का चम्मच साबुत जीरा। इसे डालकर बहुत अच्छे से दरदरा पीस लीजिए बिना पानी डालकर। और इसे अब इसे निकाल लेती हूँ मैं एक प्याले के अंदर और इसे साइड पर रख दीजिए। वही मिक्सर जार जो है हमारा, उसके अंदर हमारी ये मूंग की दाल जो है पंद्रह मिनट हो चुके हैं, उसे डाल दीजिए थोड़ी सी और इसे दरदरा पीसिए, बहुत ज़्यादा बारीक मत पीसिएगा। पहला वाला बैच मैं हमेशा दरदरा पीसती हूँ, आप देख सकते हैं हल्का दरदरा है तो मज़ा आएगा, थोड़े से क्रंची क्रंची बनेंगे। अब सेकंड वाले बैच को मैं लेकर इस तरीके से डालकर इसे ढककर बिना पानी डाले, ये सारे हमें है ना दो दो चार बैचेस के अंदर पीसने हैं, लेकिन बिना पानी डाले। तो आप देख सकते हैं इसे मैंने प्रीवियस वाले बैच से ज़्यादा पीसा है, आप देख सकते हैं। फर्स्ट वाला बैच मैंने दरदरा पीसा है, फिर बाकी के दोनों बैचेस मैंने अच्छे से पीस लिए हैं बिना पानी डाले। तो ये देखिए, ये सारे एक इसमें निकाल लीजिए बाउल के अंदर, आप देख सकते हैं।
अब हमने जो दरदरा पीसा है लहसुन, हरी मिर्ची और ज़ीरा, ये सारा डाल दीजिए और एक छोटा चाय का चम्मच नमक डाल दीजिए या स्वाद अनुसार डाल दीजिएगा नमक, मिक्स कर लीजिए। मैं अभी इसे ढक कर साइड पर रख रही हूँ क्योंकि मैं एक दो घंटे के बाद बना रही हूँ, लेकिन आप अभी बना रहे हैं तो प्रोसीजर यहीं से शुरू कर दीजिए। अब हमें इसमें हवा भरनी है <laughs> अगेन, हाँ, इसमें अब एक ही डायरेक्शन में आप ये जो चम्मच है इसकी मदद से आप चलाते रहिए। आप चाहें तो चम्मच के बिना आप हाथों का इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई बात नहीं है, बट मैं यहाँ चम्मच इस बार इस्तेमाल कर रही हूँ। अब ये देखिए लाइट कलर हो जाएगा
और फूल जाएगी। उसके साथ साथ आपको ऐसा लगेगा कि पीक्स आ गए हैं, जैसे हम ज़्यादा फेंटते हैं तो पीक्स आ जाते हैं ना, बस ये तीनों चीज़ आप फील करें तो यहाँ पर फ्राइंग के लिए ये रेडी है।
मैंने लहसुन, जीरा और हरी मिर्ची को पीसा था दरदरा मिक्सर जार के अंदर, आप उखल में कूट सकते हैं। हाँ, चलिए अब मैंने यहाँ तेल रख दिया है फ्राइंग के लिए। फास्ट आंच पर रख दीजिए चूल्हे और अच्छा गर्म हो जाए तेल तो मीडियम आंच कर दीजिए और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर इन्हें हाथों की मदद से हल्के हल्के आप चपटे कर सकते हैं तो करते जाएं और ये हमारे डालते जाएं। आप डायरेक्टली डाल दें हाथों की मदद से, मुझे तो हाथों से ही जमता है, आप चाहें तो चम्मच की मदद से भी डाल सकते हैं। जितने आपके समा पाए आपकी पतीली के अंदर उतने डालिएगा, बहुत ज़्यादा ओवरक्राउडेड मत कर दीजिएगा। जब आधा एक मिनट हो जाए तो इसे पलट दीजिए और फिर पलटने के बाद उलट पलट करते हुए इसे आपने तब तक पकाना है जब तक इसमें कलर चेंज नहीं हो जाता और ये लाइट गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते। बस वहां तक ही पकाना है क्योंकि ये दाल तो पक जाएगी, कोई चिकन वगैरह तो है नहीं, मीट तो है नहीं कि इसे टाइम लगेगा। तो जब लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाते हैं तो उलट पलट करते हुए तो बस इसे निकाल लीजिए और इसे नितार कर आप चाहे तो टिश्यू पेपर के ऊपर रख सकते हैं, बट आजकल मैं टिश्यू पेपर के ऊपर कोई भी चीज़ नहीं रखती हूँ, डायरेक्टली छन्नी के ऊपर मैं छानने रख देती हूँ। इसी तरीके से मैं बैचेस के अंदर फ्राई कर लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं कितने फ्लफी हुए हैं और बाहर से इतने क्रिस्पी होंगे और अंदर से उतने ही सॉफ्ट बनेंगे। चलिए मैंने सारे बैचेस के अंदर फ्राई कर लिए। ये देखिए क्या बढ़िया से माशाल्लाह क्रिस्पी, आप आवाज़ सुन सकते हैं। एक मैं आपको खोलकर भी दिखा देती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए क्या सुपर सॉफ्ट है कि बाहर से क्रिस्पी अंदर से सॉफ्ट है। वो इसके लिए क्योंकि हमने वो जो एयर भरी है ना उसके वजह से। अब आप बोलेंगे जुलेखा एयर भरने की ज़रूरत ही क्या है इसके अंदर, मैं ऐसे ही डाल दूँ, तो आप डाल सकते हैं, लेकिन the thing is जब आप अंदर जब आप खोलते हैं ना तो बहुत कड़क कड़क रहते हैं और जब आप खाने लगते हैं ना और थोड़ी देर के बाद वो इतने कड़क हो जाते हैं कि वो मुंह में तक नहीं जाते हैं कभी-कभी, तो और ऐसा लगता है कि चबा रहे हैं तो सर <laughs> दुखने लगता है। तो जब आप ऐसा ये हवा भरते हैं ना तो इससे क्या होता है कि अंदर से सुपर सॉफ्ट होते हैं और बाहर से क्रिस्पी होते हैं। तो अब समझ में आया आपको कि हम एयर क्यों भरते हैं। अच्छा, इसे मैंने लाल चटनी जो चटपटी है लाल मिर्चों वाली, मैंने उसके साथ सर्व किया है। नहीं ज़्यादा तीखी नहीं है, चटपटी सी है। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। इनफैक्ट मैं हरी चटनी के साथ भी सर्व करती हूँ, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। इसी तरीके से मैंने खूब सारी ramzan ki recipes मेरे चैनल पर अपलोड की है, लिंक सारे डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा।
अब आप ये पूछेंगे कि कितने मिनट तक हमें दाल को फेंटना है, तो वो क्या है ना, आप जब फेंटोगे और कलर बस चेंज हो जाए, आपको लगे कि फूल चुकी है। और तीसरी बात ये है कि जब आप हाथ में, हाथ से फेंटेंगे या चम्मच से भी फेंटेंगे और हाथ में लेंगे तो आपको पता चलेगा कि ऐसे पीक टाइप आ गए और आप जब गिरा रहे हो ना तो वो गिर नहीं रही है, आप समझ रहे हो। तो बस इसका मतलब हो चुकी है आपकी दाल।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर ये रेसिपी बनाए तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।